बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में। मैं हूं Suraj raj. आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र मध्य प्रदेश से हैं, तो मध्य प्रदेश का आप देख रहे हैं कि ये Bsc 2nd year वालों के लिए केमिस्ट्री का सेकंड पेपर है। केमिस्ट्री का सेकंड पेपर जिसे हम Inorganic chemistry के नाम से जानते हैं। और जो भी छात्र 2022 का पेपर देने वाला है तो सभी छात्रों से कहना चाहेंगे कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इन क्वेश्चनों को जो हम आपको बता रहे हैं, इन 10 से 15 के बीच में जो क्वेश्चन आपको बता रहे हैं, इन क्वेश्चनों को याद करके आप 85% प्लस लाएंगे। यो, ये आल मध्य प्रदेश मतलब कि एमपी की आल University के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप अपने बुक नोट्स गेस पेपर में टिक लगा सकते हैं और अच्छे नंबर से पास हो सकते हैं। तो सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। कोई दिक्कत है तो कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अब यहां आपसे बात करने वाले हैं, क्या ये Inorganic chemistry का आप, अ, पेपर देख रहे हैं जो मध्य प्रदेश का है, जो मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूं। आप यूनिट के फर्स्ट नंबर में जाएंगे, यूनिट फर्स्ट में जाएंगे तो सिलेबस इस तरीके से उन्होंने मेंशन कर रखा है कि सिलेबस फर्स्ट में हिंदी और इंग्लिश दोनों का है, तो आप दोनों तरीके से देख सकते हैं। अब यहां ध्यान से देख लीजिए, पहली यूनिट में हम इंपॉर्टेंट क्या क्या है, देखो पहली यूनिट में हमें क्या क्या पढ़ना है मैं आपको बता रहा हूं। पहली यूनिट में आपको पढ़ना है कि डी जो समूह होता है, ठीक है, जिसे हम डी ब्लॉक एलिमेंट बोलते हैं, उसकी विशिष्टता के बारे में क्या होती है, उसकी विशेषता क्या होती है, आप ये देखेंगे, ठीक है। डी ब्लॉक एलिमेंटों की विशेषता क्या है, प्रॉपर्टीज क्या होती है, गुण क्या होते हैं, वो आप याद करेंगे। और प्रथम जो संक्रमण श्रेणी होती है उनके तत्वों के गुण बताने हैं, कौन कौन से गुण हैं। जैसे कि प्रथम श्रेणी तत्वों को थ्री डी श्रेणी तत्व भी बोलते हैं, थ्री डी श्रेणी तत्व बोला जाता है, प्रथम श्रेणी तत्व को थ्री डी श्रेणी तत्व भी बोला जाता है। तो आप इसको याद करेंगे, बस इतना पढ़ना है इसमें फर्स्ट यूनिट में, और बाकी कुछ नहीं देखना है, ठीक है, ओके। उसके बाद में सेकंड यूनिट में आप पहुंच जाइए। सेकंड यूनिट में आपको देखना है बेटा, सेकंड यूनिट में ध्यान से देख लेना। सेकंड यूनिट में देखना है कि आयनिक त्रिज्या किसे कहते हैं, आयनिक त्रिज्या की परिभाषा, आयनिक त्रिज्या की परिभाषा आप देखेंगे, ठीक है ना। आयनिक त्रिज्या की, आयनिक रेडाई की देखो ये है, आपको त्रिज्या की परिभाषा देखनी है। और उसकी अब उसके बाद में आपको याद रखना है, तो उसके बाद में थ्री डी जो श्रेणी तत्व हमने बताए थे आपको यूनिट नंबर 1 में थ्री डी है, तो थ्री डी तत्वों की तुलनात्मक गुणों का अध्ययन वही बताया था ना, यहाँ तत्वों के गुण के बारे में, और यही देखो गुण के बारे में यहाँ पूछ रहा है भाई, सेम टू सेम है क्वेश्चन, आप यहाँ एक्सप्लेन कर सकते हैं। उसके बाद में हम नीचे जाएंगे और यहाँ देखो बोला गया है कि आपको सुनो, यहां हमने जो फर्स्ट यूनिट में हमने देखा था संकर प्रथम श्रेणी के तत्व थे, और यहां है द्वितीय और तृतीय श्रेणी, जिसे बोलते हैं ना थ्री डी संकरण श्रेणी की आपको तुलना करनी होती है फोर डी एंड फाइव डी श्रेणी तत्वों से, मतलब कि द्वितीय और तृतीय, द्वितीय और तृतीय संकरण श्रेणी के तत्वों से थ्री डी संकरण श्रेणी की तुलना करनी होती है गुण और धर्म के आधार पर। याद रखना है, ये क्वेश्चन आपका लिखा होगा इस तरीके से कि थ्री डी संकरण श्रेणी की तुलना फोर डी एंड फाइव D श्रेणी तत्वों से कीजिए। ये इस तरीके से लिखा होगा, प्रथम श्रेणी तत्वों की तुलना द्वितीय और तृतीय संकरण श्रेणी से कीजिए। इस तरीके से होगा क्वेश्चन। बहुत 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 इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये दो यूनिट से मिलकर बना है क्वेश्चन। आप देख सकते हो दो यूनिट से मिलकर बना है और ये क्वेश्चन आपके पेपर में पूछा जाएगा, सौ परसेंट बोल रहा हूं। यूनिट नंबर थ्री में पहुंच जाइए। यूनिट नंबर थ्री में आप देख लो सभी लोग क्या क्या आ रहा है पेपर में। देखो दो हज़ार बाईस के पेपर में वर्नर के उपसंयोजक सिद्धांत के बारे में आप पढ़ के जाएंगे, वर्नर के उपसंयोजक सिद्धांत के बारे में, और प्रभावी परमाणु संख्या जिसे हम इफेक्टिव एटॉमिक नंबर बोलते हैं, जिसे हम ई ए एन के नाम से जाना जाता है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ई ए एन क्या होता है, किलेट, किलेट यौगिक कौन से होते हैं वो आप याद करेंगे, और संक्रमण धातु संकुल यौगिक का जो संकुल का संयोजक सिद्धांत बंद बैलेंस बॉन्ड थ्योरी होता है, जिसे हम बैलेंस बॉन्ड थ्योरी कहते हैं, बीबीटी के नाम से भी जानते हैं इसको। तो उस बैलेंस बॉन्ड सिद्धांत के बारे में आप देखेंगे संकरण धातु का, ठीक है। उसके बाद में क्वेश्चन आता है रिडॉक्स विभव क्या होता है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, रिडॉक्स विभव। इतना ही आप यहां पढ़ेंगे, बाकी कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। मैं आपसे वादा कर सकता हूं कि आपको फेल नहीं होने दूंगा। अपने दोस्तों को शेयर कर दो वीडियो को, और सारे इंपोर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूं। यहां देखिए ये क्वेश्चन क्या बोला गया है, यहां आपको देखना है जो एफ डी यूनिट नंबर फोर में जाएंगे और यहां बोला गया है एफ ब्लॉक तत्वों के समान लक्षण आपको बताना है। जैसे कि एफ ब्लॉक तत्व में हमें लेंथेनाइड और एंथेनाइड एलिमेंट, जो एक्टिनाइड एलिमेंट होते हैं, लेंथेनाइड और एक्टिनाइड, ये दो सरणी के तत्व आपको पाए जाते हैं। उसमें आप ये देखेंगे एंटीनाइड एलिमेंट कौन से होते हैं और एक्टिनाइड कौन से होते हैं। साथ ही साथ आयनिक त्रिज्या की परिभाषा आप देखेंगे, संकुल का निर्माण कैसे होता है, complex formation is most important है। देखो कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन को ही हम संकुल का निर्माण बोलते हैं। उसके बाद में लास्ट में आप देखेंगे लेंथेनाइड संकुचन क्या होता है। लेंथेनाइड देखो ये लिखा है लेंथेनाइड संकुचन के बारे में, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में यूनिट नंबर फाइव में जाएंगे और यूनिट नंबर फाइव में पढ़ेंगे अम्ल और क्षारों का आर्हेनियस नियम। तो आर्हेनियस नियम आप पढ़ेंगे और आप ये देखेंगे कि ब्रॉन्स्टेड लॉरी क्या होती है, ब्रॉन्स्टेड लॉरी के बारे में याद करेंगे, और लक्स फल्ड जो विलायक तंत्र होता है उसके बारे में पढ़ेंगे, लक्स फल की संकल्पना कॉन्सेप्ट बोल सकते हैं इसको, और लुईस की अवधारणा, बस इतना आप पढ़ेंगे यहाँ। और उसके बाद में एक अमोनिया, अब देख रहे हैं ना, द्रव अमोनिया और द्रव एसओ टू सल्फर डाइऑक्साइड बोलते हैं, के संदर्भ में अजलीय विलायकों की अभिक्रिया कैसी होती है, ये आप थोड़ा सा पढ़ लेना। पढ़ो तो पढ़ लेना, वरना छोड़ भी सकते हो इस क्वेश्चन को, आप छोड़ भी सकते हो इस वाले को, कोई दिक्कत नहीं है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन जो ऊपर मैंने आपको बताया ये पेपर में छप रहे हैं। आप चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी दोस्तों को बाय बाय दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करना, और हाँ एक न्यू चैनल है जिसका नाम है khiladi Bhaiya xyz, उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.